हलो दोस्तों कैसे हो आपसब आज हम जानेंगे मैं आपके साम में एक नई वीडियों लेकर आया हूं तो आज हम आपसे डिस्क्स करेंगे यहां पे चौकट जो हम लगते वह कैसे लगाते हो और कितना रेट लेते हैं एक चोकट का तो आपको सबसे पहले हम यहां आपको डिजाइन दिखा देते हैं यह डिजाइन देख लो आप पहले इसका क्योंकि यह सबसे पहले आप इधर इधर देखो सबसे पहले यह अलग पत्थर है यह भी अलग है यह इसका डिजाइन पट्टी भी दिया हुआ है सामने से तो यहाँ पे एक गुरूब जैसा रखा गया है ताकि चोखट देखने में भी अच्छा शामदर लगे यह फ्रेम का कुल खर्च आएगा कारीदर का आएगा तीन अजार रुपे सिर्फ कारीदर लेगा आप से बनवाने के लिए तीन अजार रुपे एक और इसमें माल आपको क्या क्या चाहिए इसमें सबसे पहले एरोलेट आपको चाहिए क्योंकि यह पत्थर को चिपकाना पड़ता है चिपकाने के लिए एरोलेट और फैवी कीग भी चाहिए और इसमें यह तो केमिकल से लगाते हैं केमिकल से सिमेट से हर जगा अलग अलग परकार कही हो जोता है लेकिन बहतर यह है कि अगर फ्रेम अगर चोकट बनवा रहे हैं तो इसको आप केमिकल से ही लगा है ताकि इसमें जो दर्वाजा आएगा इसमें ड्रील जो लगेगा वो अच्छा होगा तो इसमें आपका कारिगर को देना है इसमें एक चोकट का 3,000 रूपे और अगर आपका कुल टोटल खर्चा आप तकरीबन आपका आजाएगा इसमे एक पार्टिया तीस भाई आठ का एक पार्टिया लग जाएगा पुल टोटल आपको तकरीबन पंच हजार रूपे में एक बनेगा तोटल आपका खर्च सब केमिकल विद्धर पथर वगेरा सब टोटल एक फ्रेम का आप पांच हजार रूपे लगा लो और लगाने का ती टीम हमारे साथ मुझूद हैं उसे टीम के हिसाब से हम काम लेते हैं काम करवाते हैं और अगर आपको किचन भी बनवाना है तो किचन भी हम यह से बनाते हैं सिंपल डिजाइन किचन और किचन में आपका तकरीबन 10,000 रूपे खर्च होगा 10,000 सिर्फ कारिगर का खर्च किचन में आपको 20,000 रूपे पड़ेगा और एक फ्रेम का टोटल खर्च आपका माल मेटरियल समेथ 5,000 रूपे पड़ेगा तो आप देख सकते हैं इस छोड़ा सा प्रिंडी भी बना हुआ है यहां पे और प्रिंडा का बनवाने के लिए एक मिस्तिरी का खर्चा है 5,000 र के लिए 10,000 रूपे टोटल खर्च खरेन के लिए 5,000 रूपे टोटल खर्च हम लोगों ने टोटल काम करता हूं यह फर्स के लिए भी आपको पड़ेगा फर्स में जो भी डलवाओ बहतर ही रहेगा तो हम देखते हैं चलिए आपको पूरा बताएंगे और इधर पूरा ल हम लोगों फिर आप से हम डिस्कस करेंगे बाद में अब इधर पूरा ब्यूर एक बार रेक वाइस हॉल वजड़ा हम लोगों ने दो बाइचार का टेमिक टाइल लगाए हैं इसमें गुरूप भी छोड़े गुरूप ने भी गेरोड भर दी है कल पूरे गुरूप के आज लगाएं कल निकल जाएगा कहीं से टुप टुप करने की आवाज भी नहीं आएगी आप ऐसा चेक कर सकते हैं हम ऐसे लगाते हैं कि अगर यहां पर कहीं पर नीचे नीचे खाली भी ना हो अगर खाली रहेगा फिर मजबूती नहीं होगा तो हमारे साथ वीडियो में बने रहने के लिए बहुत धन्यवाद अगर वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दें अगर चैनल में पहली बार आएं तो चैनल को सबस्क्राइब कर दें ताकि हम ऐसा आपको अपडेट आपको देते रहेंगे ऐसी जान